हेलो दोस्तों वेलकम करती हूँ जाइकातर का चैनल में तो आज लेकर रहे हूँ होम रेमेडी जिसे आपके डाक स्पोर्ट हो जाएगे गायर तो फुल वीडियो को वोच कर लेजिए अगनी और बेकार्ट जब हो जाते हैं तो उसके पीचे छोड़ जाते हैं डाक थपे डाक स्पोर्ट होने से हमारी स्किन अनिवन और डल होने लगती है अपने मेकप से तो छुपा सकते हैं लेकि टेंपररी होता है तो मैं लेकर आई हूँ दो रेमेडी जिसे आपकी डाक बेन वॉटर इसमें आपने सैंडलोट का पॉडर डाल देना है तो सैंडलोट का पॉडर डालके इसको अच्छे से जो वॉटर है वो डालके अच्छे से मिक्सप कर लेना है बिल्कुम स्मूद सा हो जाएगा तो इसमें और एक इंग्रेइंट है लेकर इस पॉडर वो भी बिल्कुल आपको थंडा सा महसूस होगा, कूल सा महसूस होगा, और यह जो पेस्ट है, बिल्कुल स्मूध सा है, और यह best natural remedy है, जो कि मैं आज लेकर आई हूं, और लिक्रेस पॉडर पे आप इसमे मिक्स कर सकते हैं, तो उसकी क्या-क्या बेनिफीट्स है, मैं नेक्स वीडि कर लेजीगा और comment section में comment करें आपको कोई doubt है तो ठीक है इसको अपने दो टेम आपने face पे लगा लेना होता है morning की समय पे लगाना होता है बस इसको एक गंठा आपने skin पे रख ले और इसको सुपने के बाद इसको wash कर ले तो आप इसका result देख पाएंगे एक हफते में आपको तो थोड़ा थोड़ा करके daily आपको skin पे एक ही दिन में आपको effect इसका नजार आने लगेगा तो दूसरे 30 दिन तो बहुत अच्छा result मिलता है तो night पे भी लगा के थोड़े देर रखके फिर wash करके सो जाए तो बहुत अच्छा result मिलता है बिल्कुर smooth सा powder आपने लेना है तो skin के उपर आपने बस उसको लगा लेना है बस उसके slices करके लगा ले दो तीन slices करके आप अपने skin पे उसका water जो है वो लगा सकते हैं तो आपको बहुत अच्छा result मिलेगा इसके साथ साथ वो भी करें लेक्ना आपकी skin इतनी glowing इतनी जबबर्दसी हो जागी uneven tone जो है वो चला जाएगा और skin है और even हो जाएगी और बहुत है खुबसरत लगेगी तो पिंपर्स के बाद जो मार्क्स रह जाते हैं उसके लिए हम क्या क्या करते हैं तो इस remedy को ज़रूर सही इस्तमाल करें लिक्रिस पॉर्डर में भी काफी ज्यादा अच्छे से गुन होते हैं मैं लेकर आजाओंगे तब तक के लिए मिलती हो नेक्स वीडियो में टेजन टेकिर अलाफीज और गुट बाई